मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं बुधवार यानी कि 14 अप्रैल 2021 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो होता है सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रास्त पर आधारित। पंचांग एक संस्कृत का शब्द ही है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है सही मुहूर्त, सही समय और सही नक्षत्र की, और इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण पंचांग का लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना दे दें उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माँ पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी जो है वो हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के दिन की मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं बुधवार 14 अप्रैल 2021 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग। आज है विक्रम संवत 2078, शक संवत 1943 रहने वाला है, कली संवत 5122 रहने वाला है। माह चैत्र, पक्ष शुक्ल, ऋतु बसंत ऋतु। तिथि रहने वाली है द्वितीया। द्वितीया तिथि आज सुबह के दस बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद फिर तृतीया तिथि आरंभ हो जाएगा। नक्षत्र भरणी रहने वाला है। भरणी नक्षत्र आज दिन के तीन बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद फिर कृतिका नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण कौलव रहने वाला है। कौलव करण आज सुबह के दस बजकर सैंतालीस मिनट तक रहने वाला है, उसके बाद फिर तैतिल करण आरंभ हो जाएगा जो कि रात्रि के ग्यारह बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है, उसके बाद फिर गर करण आरंभ हो जाएगा। योग प्रीति रहने वाला है। प्रीति योग आज दिन के दो बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद फिर आयुष्मान योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल उत्तर दिशा में रहने वाला है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का धनिया रहने वाला है। धनिया का एक दो दाना खाकर भी यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। चंद्र राशि मेष रहने वाली है। मेष राशि में चंद्रमा आज रात्रि के दस बजकर सत्रह मिनट तक विराजित रहेंगे, उसके बाद चंद्रमा फिर वृष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। व्रत त्योहार में आज है चैत्र नवरात्रा का द्वितीय पूजा। आज मां ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाएगी। सूर्योदय और चंद्रोदय की बात करें तो सूर्योदय होगा सुबह के पाँच बजकर सत्तावन मिनट पर और सूर्यास्त होने वाला है शाम के छह बजकर छियालीस मिनट पर। चंद्रोदय होगा सुबह के सात बजकर पंद्रह मिनट पर और चंद्रास्त होने वाला रात्रि के आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर।
ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए अब जानते हैं आज के ShubhChoghadiya को। आज का शुभ समय रहने वाला है दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर इक्कीस मिनट तक और आज का चर समय रहने वाला है दिन के तीन बजकर तैंतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर दस मिनट तक। लाभ समय आज का सुबह के पाँच बजकर सत्तावन मिनट से लेकर सात बजकर तैंतीस मिनट तक रहने वाला है और आज का अमृत समय सुबह के सात बजकर तैंतीस मिनट से लेकर नौ बजकर नौ मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए अब जानते हैं आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति को। राहु काल रहने वाला आज दिन के बारह बजकर इक्कीस मिनट से लेकर एक बजकर सत्तावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, आपको असफलता हाथ लग सकती है। राहु काल एक अशुभ समय होता है, गुलिक काल एक शुभ समय होता है। ये रहने वाले दिन के दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर इक्कीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ किया जा सकता है। अभिजीत मुहूर्त आज नहीं है क्योंकि आज बुधवार है, बुधवार को अभिजीत मुहूर्त नहीं होता है। विजय मुहूर्त की बात करें तो विजय मुहूर्त आज का रहने वाले दिन के दो बजकर उनतीस मिनट से लेकर तीन बजकर इक्कीस मिनट तक। और आज का गोधूली मुहूर्त रहने वाला है शाम के छः बजकर चौंतीस मिनट से लेकर छः बजकर अट्ठावन मिनट तक। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।